हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो के अंदर हम अपने नेक्स्ट टॉपिक वाटर वेव्स के बारे में जानेंगे, यानी जल का जो रास्ता था, जो समुद्री रास्ते थे जिनका उपयोग करके ट्रांसपोर्ट होता था, एक जगह से दूसरी जगह लोग जाते थे आते थे, अब कैसे आते जाते हैं उनके बारे में देखेंगे। जैसा कि हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में अपने रेलवे और रोडवेज़ के बारे में देखा था, दो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के बारे में देखा था। अब ये हमारा तीसरा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है जिनके बारे में हम देखेंगे कि किस तरीके से लोग पहले इसका इस्तेमाल करते थे और अब कैसे इसका यूज़ किया जाता है। तो you have already learn that since early days water waves were use for transportation. जैसा कि हम लोगों ने ऑलरेडी ये पढ़ा है कि पहले के समय में पानी का राह यूज़ किया जाता था एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करने में, ठीक है, परिवहन के लिए जो है वो जाने आने के लिए पहले वाटर वेव्स का यूज़ किया जाता था। Water waves are the cheapest for carrying a heavy and bulky goods over a long distances. जो पानी का राह था, जल का मार्ग था, वो काफ़ी सस्ता हुआ करता था और वो भारी से भारी चीज़ों को कैरी कर लेता था और जितने भी भारी सामान हुआ करते थे, बल्कि गुड्स हुए करते थे, वो लंबे दूरी के लिए भी ये हमारा कैरी कर लेता था और एक जगह से दूसरी जगह ले जाया करता था। They are mainly of two types. ये ज़्यादातर दो तरीके का होता था, इनलैंड वाटर वेव्स और सी रूट्स, ठीक है, दो तरीके का होता था। पहला होता था हमारा इनलैंड यानी अंतर्देश देश देशीय, ठीक है, अंतर्देशीय जल मार्ग, और दूसरा होता था हमारा सी रूट यानी समुद्री का मार्ग, ठीक है। तो बात आती है कि navigable river and lakes are used as a inland. जितने भी हमारी नौगम्य नदियाँ होती हैं, ठीक है, और जो हमारी झीलें हुआ करती थी उनका इस्तेमाल किया गया जा अगर किया जाता था तो वो हमारा इनलैंड वाटर वेव्स कहलाता था, यानी अंत देश देशीय, यानी कि हम समुद्र क्या है, बहुत बड़ा है, ठीक है, रिवर क्या है, आप रिवर से इजीली एक जगह से दूसरी जगह, मतलब समुद्र आप इससे उस पार नहीं देख पाते हो, पर रिवर में आप देख सकते हो, नदियों में देख सकते हो, झीलों में देख सकते हो। तो जब उसका यूज़ किया जाता था जो हमारे लैंड पे ज़मीन में हुआ करती थी जो वाटरवेज, उनके बारे में बात करें तो हमारे जो भी रिवर्स का यूज़ किया जाता था या झीलों का यूज़ किया जाता था वो हमारे इनलैंड वाटरवेव्स में आती थी। Some of important inland waterways are the, कुछ महत्वपूर्ण हमारी इनलैंड वाटरवेव्स हैं, अंतर्देशीय जलमार्ग है, वो क्या है हमारी गंगा और ब्रह्मपुत्र रिवर, ठीक है। गंगा और ब्रह्मपुत्र रिवर हमारी सबसे इम्पॉर्टेंट जो लैंड का जरिया था, वाटर वेव का जरिया था, इनलैंड वाटर वेव्स था, जिसका इस्तेमाल किया जाता था द ग्रेट लेक, सबसे जो महान झील का यूज़ किया जाता था एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, वो नॉर्थ अमेरिका में था। एंड वहाँ पे जो रिवर थी नाइल अफ्रीका के अंदर, उसका इस्तेमाल अफ्रीका में किया जाता था, ठीक है। तो फिर ये हमारा इनलैंड वाटर वेव्स था, जो हमारे लैंड पे पानी का ज़रिया था, जिससे वजह से लोग यहाँ से वहाँ जाता जाते थे, यातायात करते थे, परिवहन का यूज़ करते थे, वो हमारा इनलैंड वाटर वेव्स यानी रिवर वगैरह और लेक्स वगैरह हो गए। फिर बात करते हैं दूसरा सी रूट्स की, यानी समुद्री जो राह हुआ करते थे और ओशियन रूट्स हुआ करते थे, are mostly use in transporting merchandise. उस, उस राह को, उस मार्ग को यूज़ किया जाता था ज़्यादातर माल परिवहन के लिए, सामान को यहाँ से वहाँ पहुँचाने के लिए ही इस्तेमाल किया जाता था। And goods from one country to another country, एक एक देश से दूसरे देश में भेजने के लिए सी रूट्स का यूज़ किया जाता था, यानी समुद्र का राह यूज़ किया जाता था। These routes are connected with the ports, ये जितने भी हमारे रूट्स होते थे, राह होते थे, ये सब बंदरगाहों से जुड़े हुए होते थे। Some of the important ports of the world are Singapore and Mumbai in Asia. कुछ महत्वपूर्ण ऐसे पोर्ट्स हैं, बंदरगाह हैं हमारी दुनिया में, वो कौन कौन से हैं? सिंगापुर और मुंबई इन एशिया, एशिया में। New York, Los Angeles North America में, Rio de Janeiro South America में, Durban and Cape Town Africa में, सिडनी इन ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में, लंदन एंड रॉटरडाम यूरोप में। Can you name some more ports of the world? तो आप क्या इतने जो आपको पोर्ट्स बताए गए हैं, जहाँ बंदरगाह के बारे में बताया गया है, जो जुड़े हुए हैं आपस में, एक जगह से दूसरे जगह पे माल का ट्रांसफ़र करने के लिए, सामान का ट्रांसफ़र करने के लिए, आप इनके अलावा कोई और ऐसे जो मोर मोर पोर्ट्स के बारे में, बंदरगाहों के बारे में जो दुनिया में हमारे हैं उनके बारे नाम में, तो हमारा जैसे पोर्ट ऑफ शांघाई, ठीक है, ये हमारी चाइना में है। पोर्ट ऑफ शेंजैन, ये भी हमारे चाइना में है। पोर्ट ऑफ हांगकांग, ये भी हमारे हांगकांग में है। और जो हमारा पोर्ट ऑफ हांगकांग है ना, वो हमारा वर्ल्ड बिजिएस्ट पोर्ट है, सबसे ज़्यादा बिजी रहने वाला पोर्ट है, ठीक है। तो ये सब हैं हमारे कुछ ऐसे बंदरगाह हैं जो पानी के राह में एक दूसरे, एक कंट्री को, एक देश को दूसरे कंट्री से, दूसरे देश से जोड़ करके रखता है और चीज़ें जो है वो एक जगह से दूसरी जगह इजीली जाती हैं। देखिए पानी में जो है दो तरह का हो गया, ठीक है, आपका दो तरह की बात कर दिया, इनलैंड की और हमारा सी रूट्स की, ठीक है, इनलैंड वाटर वेव्स की और सी रूट्स की, यानी अंतर्देशीय जल मार्ग की और हमारे समुद्री मार्ग की। तो दो तरह का हो गया वाटर वेव्स में। इनलैंड यानी जो हमारे नदियाँ हो गई, झीलें हो गई, उनका इस्तेमाल किया जाता था। समुद्र जब एक कंट्री से दूसरी जगह माल को भेजना होता था, माल परिवहन के लिए, ठीक है, जब माल को मतलब यानी कोई सामान को, भारी भारी सामानों को एक जगह से, जैसे लकड़ियों को, सोने को ट्रांसफ़र करने के लिए, ठीक है, उन चीज़ों को, डीजल को, पेट्रोल को, ये सब भेजने के लिए जो है सी पोर्ट्स का यूज़ किया जाता था, यानी कि सी रूट्स का। और ये जो सी रूट्स होते थे यानी समुद्री मार्ग जो होते थे वो पोर्ट से जुड़े हुए होते थे, यानी बंदरगाह से। जैसे आप ये देखो, ये तो हमारा इंडियन वाटर वेव्स है, जो नदियाँ हैं, ठीक है। आप यहाँ से यहाँ देखोगे तो आपको दिखेगा, उस पार का जगह आपको दिखेगा, पर समुद्रों में आप देखो तो क्या आपको समुद्र में दिखता है इस जगह से उस जगह? नहीं दिखता है, ठीक है। और इनलैंड में इतना समय भी नहीं लगता आपको एक जगह से दूसरी जगह जाने में, लेकिन जो हमारा सी पोर्ट्स होता है यानी समुद्री होता है, उसमें थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है, वहाँ पे आपको थोड़ा टाइम लगता है एक जगह से दूसरी जगह जाने में। जो हमारे पोर्ट्स होते हैं यानी जहाँ पे आप देखोगे कि जहाँ पे सामान को लोड किया जाता है हमारे शिप्स वगैरह पे, जहाज़ों पे, जो एक जगह से दूसरी जगह जाता है, एक देश से दूसरे जगह देश जाता है, उन पोर्ट्स पर जब सामान को लोड करना होता है तो जो जरी जो जगह होता है उसी को हम पोर्ट्स कहते हैं। तो जगह जगह पे हर देश में पोर्ट्स बने हुए हैं जो आपस में कनेक्टेड हैं, तब सामान जब आप यहाँ से वहाँ भेजोगे तो वो उसी जगह पर जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा वाटर वेव्स, यानी कि हमारे जल मार्ग की बात हो गई। अब हमारा जो है वो चौथा जो है हमारा एयर वेव्स की बात करें, यानी हमारी वायु मार्ग की, यानी हवाई मार्ग की बात करें, राह की, तो हमारा एयर वेव्स पहले जो है वो एयर वेव्स का इतना यूज़ नहीं किया जाता था। अब जो है जब हमारा एरोप्लेन आ गया, ठीक है, जब हमारा हेलीकॉप्टर आ गया, तो इनका इस्तेमाल करने लगे लोग और बहुत आसानी से वो कुछ घंटों में ही एक जगह से दूसरी जगह ईज़िली पहुंच जाते हैं। तो आइए देखते हैं हमारा एयरवेव्स क्या कहता है, यानी वायु मार्ग क्या कहता है। This is the fastest way of transport developed in the early twenty century. Twenty century में ये सबसे तेज़ राह जो है, चीज़ है जिसको आ, मतलब सबसे तेज़ यातायात का एक जरिया जो है, सबसे तेज़ जो है ये बीसवें सेंचुरी में, यानी बीसवीं सदी में इसको डेवलप किया गया, इसको बनाया गया, ठीक है।
It is also the most expensive due to the high cost of fuel और ये सबसे महंगा, यानी सबसे ज़्यादा महंगा जो इसमें खर्चा लगता था, क्योंकि यहाँ इस एरोप्लेन की और ये जो ट्रांसपोर्ट का ज़रिया था ना, इसमें जो फ्यूल लगता था, जो ईंधन यूज़ किया जाता था, वो काफ़ी महंगा होता था, उसका कॉस्ट होता था अच्छा खासा। इसलिए इससे यहाँ से वहाँ जाने का यूज़ करते थे अगर एरोप्लेन तो वो भी जो है वो अच्छा खासा कॉस्ट हमें पड़ता था, एक्सपेंसिव पड़ता था। Air traffic is adversely affected by bad weather like a fog and storms. जो हवा का, जैसे अब रोडों पे आप चलते हो तो गाड़ियों का ट्रैफिक मिलता है, वैसे ही हवाओं में वहाँ का जो ट्रैफिक होता था, यानी प्रतिकूल रूप से जो प्रभावित करता था, हमारा एडवर्सली अफेक्ट करता था जब हमारा बैड वेदर होता था, यानी कि मौसम जब ख़राब हुआ करती थी, वो प्रतिरूप से जो बहुत ज़्यादा हमारे एयर ट्रैफिक करता था, यानी प्रभावित करता था। और हवा की वजह से क्या होती थी, काफ़ी दिक्कतें होती थी। फॉग की वजह से स्टॉर्म यानी कि तूफ़ान आ जाए और धुंध हो जाए तो काफ़ी दिक्कतें आया करती थी। इट इज़ द मतलब आती भी हैं, अब भी ऐसा होता है। It is the only mode of transport to reach the most remote and distance area. ये सिर्फ एक ऐसा ज़रिया था, मोड था ट्रांसपोर्ट का, यातायात का, जिससे हम उन जगहों पर भी पहुंच जाते थे जो जहाँ पे पहुंचना बहुत मतलब मुश्किल हुआ करता था या समझ लीजिए इम्पॉसिबल हुआ करता था। ठीक है, जहाँ पे ना कोई रास्ते जाया करते थे, ना कोई ट्रेन जाया करती थी, तो उन जगहों पे पहुंचने के लिए ये सबसे अच्छा ज़रिया था। ये इजीली हमारा एयर के रास्ते से लोग जो है उन एरिया में भी और बहुत दूरी वाले क्षेत्रों में भी वो आसानी से पहुंच जाया करते थे। Where there are no roads and railway, जहाँ किसी तरीके का रास्ता नहीं हुआ करता था, रेलवे नहीं हुए करते थे। Helicopter are extremely useful in most in inaccessible area. ये हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल करके ये हमारे लिए काफ़ी लाभदायक था, क्योंकि हम इससे ईज़िली क्या करते थे, उन जगहों पर भी पहुंच जाते थे, उन जगहों का भी इस्तेमाल कर लेते थे। And in time of calamity, जब भी हमारी ऐसी परिस्थिति आती थी, जब भी हमारे भूकंप आए, कैलेमिटीज़, कोई भी अनप्रडिक्टेबल यानी कि अनिश्चित जो हमारी दुर्घटनाएं होती थी, उनकी वजह से जो लोग फंसे हुए होते थे उनको बचाने के लिए, for rescuing people and distributing food, water, clothes and medicine, उन लोगों को बचाने के लिए, उन जगहों पर खाना, पानी, कपड़े, दवाएं, ये सब पहुंचाने के लिए हेलीकॉप्टर का बहुत ज़्यादा यूज़ होने लगा और ये हमारे लिए काफ़ी लाभदायक भी हुआ। Some of the important airports are, कुछ बहुत महत्वपूर्ण एयरपोर्ट्स बनाए गए हैं, जैसे आज हैं हमारे दिल्ली में है, मुंबई में है, न्यूयॉर्क में है, लंदन में है, पेरिस में है, फ्रैंकफर्ट में है, कैलरियो में है। तो ये सब क्या है, सबसे इम्पॉर्टेंट हमारे एयरपोर्ट्स वगैरह हैं जहाँ पे हमारा एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर, ये सब जो है आपको इजीली आप एक जगह से दूसरी जगह उस साधन का यूज़ करके जा सकते हो, ठीक है। तो देखो जैसे हेलीकॉप्टर के लिए हेलीपैड बनता है, बहुत स्पेस में आपका इस तरीके से बनाया जाता है ताकि हेलीकॉप्टर वहाँ पे रुक के उतरे और आराम से इधर उधर का एरिया अफेक्ट ना हो, क्योंकि उसके जो डैने होते हैं, उसके जो पंखे होते हैं वो इतनी तेज़ चलते हैं ना, उसकी वजह से क्या होता है कि बहुत ज़्यादा हवाएँ होती हैं और जिसकी वजह से आसपास के एरिया अफेक्ट करते हैं, तो इसलिए वो खुले मैदानों में ही एरोप्लेन और हेलीकॉप्टर वगैरह उतरते हैं। फिर बात करते हैं नेक्स्ट हमारा कम्युनिकेशन की, यानी वार्तालाप की बात करें तो communication is the process of conveying message to other. Communication एक ज़रिया है, प्रोसेस है, जिसके यूज़ करके हम क्या करते हैं, कोई भी चीज़ को, कोई भी मैसेज को, कोई भी बात को दूसरे तक पहुंचा देते हैं। With the development of technology, जब इस फील्ड में क्या हुआ, प्रगति हुई हमारी तकनीकी की, टेक्नोलॉजी की, humans have a devised new, इंसान जो हो गए तैयार हो गए नए नए फास्ट मोड ऑफ कम्युनिकेशन के साथ साथ, यानी कि जो हमारा सबसे तेज़ ज़रिया था बातचीत का, वार्तालाप का, उसका उन लोगों ने काफ़ी ज़्यादा तैयार हो गए उसको यूज़ करने के लिए, जैसे कि फिगर 7.10 में दिखाया होगा। Explain the evolution of the communication system, उसमें आप लोगों को बताया गया कि किस तरीके से हमारी जो वार्तालाप का सिस्टम था उसको किस तरीके से उसको बढ़ाया गया, इवोल्यूशन किया गया उसमें। The advancement in the field of communication, किस तरीके से हमारी जो प्रगति हुई, एडवांसमेंट हुई हमारे कम्युनिकेशन यानी वार्तालाप के फील्ड में, has brought about an information revolution. उसकी वजह से क्या हुआ कि जो आईटी यानी कि जो हमारी इंफॉर्मेशन थी, हमारी जो वार्तालाप थी यानी कि जो सूचनाएँ थी, उनमें जो प्रगति हुई, रेवोल्यूशन हुई दुनिया में, बहुत तेज़ी से हुआ उस फील्ड के अंदर। Different modes of communication are use to provide information, अलग अलग जरिया वार्तालाप का अलग अलग जरिया यूज़ किया जाने लगा, जिससे कि लोग अपनी सूचनाओं को, इन्फॉर्मेशन को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने लगे। To educate as well as to entertain, चाहे पढ़ाई की चीज़ें हो, चाहे किसी को एंटरटेन करना हो, इन सारी चीज़ों को भी वो लोग इन मोड्स का यूज़ करके, कम्युनिकेशन का, वार्तालाप का ज़रिए जो भी चीज़ें बनी उनका यूज़ करके वो लोग करने लगे। Through newspaper, radio and television, new अखबारों का, रेडियो का, टीवी का यूज़ करके we can communicate with a large number of people. उनका इस्तेमाल करके हम क्या करने लगे, लार्ज नंबर में, मतलब बहुत ज़्यादा लोगों में अपनी बातों को पहुंचाने लगे। They are therefore called mass media, जिसको कि हम क्या कहते हैं, संचार का माध्यम कहते हैं, मास मीडिया कहते हैं। The, the satellite have made a communication, जो हमारा, जो हमारे सैटेलाइट्स हैं, उनकी वजह से क्या हुआ, हमारा जो कम्युनिकेशन था, वार्तालाप था, वो भी काफ़ी ज़्यादा तेज होने लगा, फास्ट होने लगा। Satellite have a help in oil exploration. Satellite की वजह से हम कहाँ कहाँ तेल पाए जा रहे हैं, कहाँ कहाँ एक्सप्लोर, मदद मिल गई ऑयल को एक्सप्लोर करने में। सर्वे ऑफ फॉरेस्ट, किस तरीके से हम फॉरेस्ट का, जंगलों के बारे में सर्वे करने लगे, ये भी बहुत आसान हो गया। अंडरग्राउंड वाटर के लिए भी इजीली हमारा जो सैटेलाइट मदद करने लगा। मिनरल वेल्थ, जहाँ पे हमारी खदानों की जो संपत्ति है उसको खोजने में, वेदर फोरकास्ट यानी कि मौसम के बारे में पहले से फोरकास्ट करने में, बताने में, डिज़ास्टर मतलब यानी कि जो नुकसान आने वाला है, डिज़ास्टर होने वाला है, उसके बारे में वार्निंग देने में, ये सारी चीज़ें हम इजीली बहुत लार्ज नंबर ऑफ़ लोगों में टेलीविज़न के थ्रू, रेडियो के थ्रू, अखबारों के थ्रू लोगों तक आसानी से पहुंचाने लगे और इसमें हमारा सैटेलाइट भी कहीं ना कहीं बहुत अच्छे से हेल्प करता था। Now we can send electronic mails और ईमेल थ्रू एंड इंटरनेट। आज के समय में हम क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मेल्स, मैसेजेस वगैरह मेल के थ्रू इंटरनेट का यूज़ करके हम किसी को भी कहीं पे भी भेज सकते हैं। वायरलेस टेलीफोनिक कम्युनिकेशन जो हमारा था, यानी कि बिना तार का इस्तेमाल किए हम जो है वार्तालाप का जो है फ़ोन वगैरह यूज़ करने लगे, टेलीफोन का यूज़ करने लगे ताकि वार्तालाप कर सकें। थ्रू सेलुलर फ़ोन यानी कि छोटे छोटे जो फ़ोन्स हमारे बनने लगे उनका यूज़ करने लगे। Have become very popular today. आज के समय में बहुत ज़्यादा वो जो है वो पॉपुलर है, बहुत ज़्यादा जाना जाता है, लोग यूज़ करते हैं। Internet not only provide us with world wide information, internet जो था वो हमें सिर्फ दुनिया का, पूरे दुनिया भर का बारे में जो इन्फॉर्मेशन होती थी, जो सूचनाएँ होती थी, सिर्फ वो ही हमें नहीं देता था। And interact but also made our life more comfortable, बल्कि इंफॉर्मेशन देने के साथ साथ, सूचनाएँ प्रोवाइड करने के साथ साथ वो हमको दूसरों के साथ बातचीत करने में, इंटरेक्ट करने में भी हेल्प करने लगा। साथ साथ हमारे जीवन को जो है, हमारे जो हम जी रहते थे जहाँ पे भी लोगों से बहुत मुश्किल होता था बातचीत करने में, कनेक्ट होने में, अब ये काफ़ी आसान हो गया और बहुत ज़्यादा हमारी लाइफ को कंफर्टेबल यानी कि बहुत ज़्यादा सुविधाजनक बना दिया। Now we can reserve a ticket for railway. अब क्या है, हम आसानी से रेलवे में भी अपना टिकट को बुक करा सकते हैं। एयरवे मतलब एरोप्लेन वगैरह के लिए भी, सिनेमा हॉल के लिए, मूवी वगैरह के लिए, होटलों में, अपने घर बैठे बैठे इन सारी चीज़ों का हम इंटरनेट के थ्रू यूज़ कर सकते हैं, सुविधाओं का यूज़ कर सकते हैं। तो मतलब बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन के फील्ड में डेवलपमेंट हुआ। आज के डेट में आप बैठे बैठे चाहे बिजली टैक्स हो, पानी टैक्स हो, आप किसी तरह का सिनेमा हॉल देखना चाहो, मूवी देखना चाहो, ट्रेन का यूज़ करना चाहो, कुछ भी करना चाहो, आप आज बैठे बैठे अपने सिर्फ एक फ़ोन से ही जो है इन सारी सुविधाओं का यूज़ कर लेते हो। ठीक है, तो देखो सेवन पॉइंट वन में आप देखो तो पहले लोग किस तरीके से मिल कर के बातचीत किया करते थे, फिर धीरे धीरे कबूतरों का यूज़ किया गया, फिर डाकिया का, फिर न्यूज़पेपर का, फिर धीरे धीरे टीवी का, ठीक है। फिर उसके बाद सैटेलाइट का यूज़ हुआ तो फिर हमारा इंटरनेट आ गया, इंटरनेट के बाद फ़ोन आने लगे, धीरे धीरे सारी चीज़ें बहुत तेज़ी से बढ़ती गई और आज के समय में हम एक जगह बैठे बैठे बहुत से काम कर सकते हैं। तो समझ लीजिए ट्रिमेंडस माने बहुत तेज़ी से, बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे हमारे कम्युनिकेशन के फील्ड में, माने वार्तालाप के फील्ड में बहुत तेज़ी से बढ़ा बढ़ा हमारा, ठीक है। ऑफ इंटरकनेक्टिविटी ऑफ पीपल, हम आपस में एक दूसरे से जुड़ने लगे बहुत तेज़ी से। Services and institution across the world, पूरे हमारे देश में, पूरे दुनिया में हम अपनी सर्विसेज को, अपनी जो भी हमारा काम होता था उसको फैला लिए, अपने जो भी इंस्टीट्यूशन होते थे, पढ़ाई होता था, ये सारे पूरे वर्ल्ड में हम अपने उसके बारे में फैला दिए। We are large global society, अब क्या है, हम बहुत बड़े ग्लोबल सोसाइटी में रहते हैं जहाँ पे कोई भी एक चीज़ जो होती है वो बहुत आसानी से, बहुत आसानी से एक जरिए का यूज़ करके दूसरे जगह पे आसानी से पहुंचाई जा सकती है। तो इस तरीके से हमारा समझ लीजिए ट्रिमेंडस चेंजेस हुई पूरे, चाहे वो रेलवे हो, चाहे वो एयरवे हो, वाटरवे हो, रोडवे हो या फिर कम्युनिकेशन वे हो, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत ज़्यादा चेंजेस हुआ और हमारा जो प्रोग्रेस था वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से हुआ, ठीक है। तो ये चैप्टर यहीं फिनिश होता है। अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज होती है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। And thank you so much.